नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज आपका एक नई वीडियो के साथ। और आज की जो वीडियो है वो है Siemens eight two eight D system पे। इसमें हम आपको दिखा सिखाएंगे कि कैसे Siemens में alarm चेक किया जाता है, कैसे alarm की डिटेल देखी जाती है और जो आज का alarm है मोटर ब्रेक कंट्रोल एरर। तो let's start करते हैं कि हम इस alarm को कैसे चेक करेंगे या फिर दूसरे जो alarm आते हैं मशीन पे कैसे चेक करेंगे। तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे मेरे पास Siemens का eight two eight D system है। सिस्टम कोई भी हो सकता है फ्रेंड्स, आपको alarm चेक करने की डिटेल जो आज मैं आपको सिखाऊंगा और हेल्प कैसे ली जाती है वो सेम है फ्रेंड्स। तो वीडियो को अंत तक देखें। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं क्या करूंगा, जो alarm सॉफ्ट की है आप देख रहे होंगे, alarm सॉफ्ट की मैंने प्रेस की है तो मेरे पास एक alarm लिस्ट आ गया है। इसमें से एक्स एक्स जेड का सॉफ्टवेयर का स्विच का alarm है। जो नीचे जो alarm है फ्रेंड्स, मेन alarm वो होता है जो मतलब ज़्यादा नंबर्स में हो, जैसे ये two zero seven nine three zero में है ड्राइव ब्रेक कंट्रोल एरर। उसके बाद फ्रेंड्स इसको कैसे चेक करना है, तो इस पर मैंने कर्सर को सिलेक्ट किया, उसके बाद हेल्प का बटन दबाया, देख रहे होंगे जैसे आप, तो हेल्प में भी देखो F two zero seven nine three zero motor brake control error है। आपका कोई भी एरर हो सकता है, वैसे ही आपको उसके ऊपर क्लिक सेलेक्ट करके आपको हेल्प दबाना है, तो इसकी सारी डिटेल निकल आएगी। जैसे फ्रेंड्स इस इस इसमें पूरी डिटेल मुझे बता रहा है, कोज कोज क्या क्या हो सकते हैं, control unit has detected brake control error. तो इसमें सारे एरर, मैं तो आपको थोड़ा फास्ट दिखा रहा हूँ। इसमें आप जैसे आपका Siemens में कोई भी alarm आए तो आप इसको चेक कर सकते हैं। कोज के बाद वो रेमेडी भी बता देता है कि check the motor holding connection या मोटर ग्राउंड तो नहीं है। ये मीन सारे कोई भी alarm आपका, कोई भी alarm एक्स वाई जेड कोई भी alarm आता है तो आपका जो, जैसे मैं पहले बता देता हूँ one one zero six two one, ये जो होते हैं पी एल सी एरर होते हैं। आपको जो टू जीरो या थ्री जीरो से शुरू होते हैं वहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। अब मेरे को alarm पता लग गया कि मेरी ब्रेक में प्रॉब्लम है, तो ये मेरे पास जेड एक्सिस की मोटर है, उसमें ब्रेक लगी हुई है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं क्या करता हूँ, ब्रेक की रेजिस्टेंस चेक करता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, कि क्योंकि ये मोटर एंड से आया हुआ है फ्रेंड्स, ये ब्रेक जो है मोटर एंड से आया हुआ है, तो सबसे पहले मैं क्या चेक करूँगा, मोटर का ब्रेक चेक करूँगा, रेजिस्टेंस चेक करूँगा। देखिए फ्रेंड्स रेजिस्टेंस जो है थर्टी सिक्स ओम आ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, मतलब मेरा रेजिस्टेंस जो है ओके है, ओके है, ये थर्टी टू फोर्टी होना चाहिए। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैंने एक छोटी सी गलती कर दी थी, यहाँ पे ये मेरी मोटर अर्थ थी, तो मैंने यहाँ अगर अर्थ के साथ चेक करता तो ये कंटिन्यूटी बता रही थी, मतलब ये शॉर्ट थी ब्रेक। तो अभी मैं आपको मोटर एंड पे दिखाता हूँ। अब ये मोटर एंड के टर्मिनल होते हैं फ्रेंड्स, जिस मोटर में ब्रेक लगा होता है तीन उसमें मोटर के कनेक्टर होते हैं, कनेक्शन होते हैं, दो ब्रेक के और एक अर्थ का। ठीक है फ्रेंड्स, अभी जो ये अभी मैं चेक करना बताऊंगा फ्रेंड्स आपको ओ एल, क्योंकि ये मैंने किसको ब्रेक और मोटर का चेक किया है। अभी मैं ये दोनों ब्रेक के जो कनेक्शन है उनको चेक करवाऊंगा। देखिए फ्रेंड्स थर्टी फाइव ओम वहाँ भी दिखाया था, थर्टी फाइव ओम यहाँ भी दिखाया। अब मैं अर्थ के साथ जहाँ पे मैं उंगली लगा रहा हूँ ये अर्थ है, तो अर्थ के साथ चेक करूँगा तो अर्थ के साथ ये क्या बताता है, देखिए फ्रेंड्स अर्थ के साथ भी कंटिन्यूटी बता रहा है थर्टी फाइव ओम। ये ये नेगेटिव है, दूसरा पॉजिटिव था, इसमें जीरो ओम, मतलब ये मेरा मोटर जो है शॉर्ट हो चुकी है ब्रेक। ऐसे ही आप ये जो है मेरे टर्मिनल, ये देखिए मैं मोटर के कनेक्टर हैं जो आर वाई वी होते हैं उसके चेक कर रहा हूँ, उसमें नहीं दिखा रहे हैं, इसका मतलब ब्रेक शॉर्ट है। कैसी लगी वीडियो बताना। तो ब्रेक शॉर्ट होने से अब क्या है, मेरा सीधा ग्राउंड फॉल्ट आ रहा है, ब्रेक ग्राउंड फॉल्ट। तो फ्रेंड्स ऐसे आपको चेक करने होते हैं अलार्म, आपको हेल्प में सब अलार्म की डिटेल मिल जाती है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे इस यूट्यूब चैनल पर अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स बने रहें चैनल के साथ। धन्यवाद। Next video.